हेलो अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप लोग? I hope आप लोग अच्छे होंगे। तो जैसा कि इससे पहले वाला ब्लॉग देखे कि जिया स्कूल जा चुकी है और बस दरवाज़ा बंद करके और सीधे आ चुके हैं किचन में, क्योंकि किचन पूरा फैला हुआ था। जिया नाश्ता कर रही थी, वो भी ऐसे ही छोड़ के गई है। और जैसा कि आप लोग को पता ही है कि जिया आज लंच बॉक्स लेके नहीं गई है। बहुत रिक्वेस्ट किए, हम बोले बेटा पूड़ी है तो ले जाओ, है बना हुआ रहता ना तो ऐसा मुझे लगता है कि हाँ बस बच्चे ले जाएं, नहीं बना कभी ऐसा हुआ लेट हो गया वो अलग बात है। तो चलिए जाने दीजिए, नहीं लेके गई, लेकिन अब आ चुके हैं और किचन का जो काम है वो कंप्लीट कर लेते हैं। सारा सामान ना सब समेट देते हैं जो बर्तन धोने वाला है, क्योंकि सारा बर्तन निकल चुका था, क्योंकि इनको नाश्ता दिए, फिर जिया नाश्ता करी, फिर ऐसे वैसे करते करते ना बर्तन तो यहाँ पे ज़्यादा है नहीं, तो सारा बर्तन सिंक में डाल चुके हैं। और ये जो दूध है कल रात में, जैसा कि हाँ आप लोग देखे थे कि हम लेकर आए थे और रात में ही गर्म हुआ, और यहाँ पर फ्रीज़ तो है नहीं, तो अगर अभी हम इसको गर्म नहीं करेंगे ना तो फिर दूध फट जाएगा। तो इसीलिए सबसे पहले दूध चढ़ा दिए हैं और दूध ना एकदम धीमी आंच पे चढ़ाए हैं कि अगर मान लीजिए ध्यान से उतर भी जाए ना तो दूध गिरे नहीं, वो उसी में ना खौलता रहेगा। तो इधर स्लैब व्लैब सब कुछ साफ़ कर चुके हैं और दूध धीमी आंच में पक रहा है। तब तक इधर आए तो देखिए कि वॉश बेसिन के पास ना जिया आज उसको लेट हो रहा था ना, तो बाल झाड़ के और इसी कॉम में ही पूरा बाल और लगा हुआ था, और जो ये ब्रश निकाले थे तो उसका रैपर भी था, तो सब कुछ उठा के डस्टबिन में डाल चुके हैं। और उसके बाद आ चुके हैं बेडरूम में, यहाँ का भी थोड़ा सा सब बेड और ठीक कर देते, ब्लैंकेट को तह लगा दें। और मेरा बहुत मन कर रहा था कि ये ब्लैंकेट ना धो दें, लेकिन मेरे पास कुछ ऑप्शन ही नहीं है, ना ही यहाँ पे बाल्टी है ना टब है, कुछ भी नहीं है। और फिर अगर धो भी देंगे ना तो सुखाएंगे कहाँ, तो वापस इसको ना ऐसे ही तह लगा के और रख देंगे। और जब फिर नेक्स्ट बार आएंगे ना तब इसको सोचेंगे कि क्या करना है, झाड़ ओढ़ के फिर यूज़ करेंगे, नहीं तो अगर घर ले जाएंगे तो घर पे ले जाके फिर वहाँ पे धो देंगे, ठीक है। तो तह लगा के और आगे वाले रूम में रख दिए हैं, क्योंकि वहाँ पे बक्सा पे कोई बैठता ही नहीं है, यहाँ पे तो सभी लोग बैठते हैं। तो यहाँ पे बेड और ठीक हो गया है और चादर और तकिया का कवर कल रात में भी ना लेकर नहीं आए, ऐसा हड़बड़ी में आए ना कि ध्यान ही से उतर गया था। अब देखिए कब ध्यान में आता है वो कब हम लेकर आते हैं। उसके बाद यहाँ पे दूध ना खौल चुका है, बस ये है कि गिरा नहीं था, उसी में खौल ही रहा था। और तार लेकर अब चल दिए पीछे, क्योंकि तार की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, क्योंकि अब ना आना जाना रोज़ का है और रोज़ ना रोज़ नहा नहा के लोग अंडरवियर और तौलिया सब कुछ ले जाके ना बेडरूम के जो दरवाजे पे टांग देते हैं। और उधर ना पानी पानी सा हो रहा था, और अभी हम भी नहाएंगे तो मेरा भी सूट वूट कहाँ डालेंगे, सब दरवाजे में डालने से अच्छा है कि कुछ तार का जुगाड़ कर लेते हैं।
और ये वाला तार तो था, लेकिन ना हम लोग के पास ना तो पिलास था, ना हथौड़ी था तो यहाँ पे कील देखे तो बस इसी में ना ऐसे ही फंसा दिए हैं ताकि बस थोड़ा सा आज कल में यूज़ हो जाए। और उसके बाद जब ये लेकर आएँगे तो ये खुद ही अपने से पूरा सेट करेंगे, मेरे बस का तो नहीं है। फ़िलहाल के लिए इतना वज़न <laughs> देख रहे थे कि झेल भी पा रहा है कि नहीं तो इनका तौलिया और अंडरवियर सब कुछ डाल दिए हैं। और उसके बाद जब आँगन में आ ही गए थे तो हम सोचे कि लाओ झाड़ू भी लगा देते हैं। क्योंकि अभी जब कूलर में पानी लगाएँगे और रूम धोएँगे ना तो फिर पूरा आँगन ही पानी पानी सा हो जाता है। जब पानी हो जाता है तो फिर ना झाड़ू भी नहीं लगता है और फिर धोने में ना बड़ा पानी वेस्ट हो जाता है। तो उधर झाड़ू वाड़ू लगा चुके हैं और उसके बाद चलिए पाइप लगा देते हैं। कूलर में ना एकदम पानी नहीं है तो पानी भर देते हैं और रूम में भी थोड़ा सा जैसे पानी मार देंगे क्योंकि झाड़ू पोछा कुछ तो है ही नहीं तो कम से कम इसी बहाने साफ़ हो जाएगा। और रूम ना पानी डाल दीजिए तो एकदम साफ़ हो जाता है, फिर उसको कुछ भी धोने की, रगड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो पाइप तो लगा दिए हैं कूलर में और कूलर का टंकी थोड़ा सा बड़ा है ना तो टाइम लगेगा तो जितना देर उसमें टाइम लगेगा तो सोचिए उतना देर में ना बर्तन वर्तन भी धो लेते हैं। तो बर्तन यहाँ पे खाली भी करना पड़ेगा। पहले हम सोचे ना कि चना ऐसे ही छोड़ देते हैं ताकि दोपहर में सिर्फ़ दाल चावल बना देंगे। तो जब जिया से बोले ना कि दाल चावल बना देंगे बेटा चना खा लेना तो वो तुरंत ही मुँह बना ली, क्योंकि अब सुबह भी खा के गई और फिर दोपहर में तो हम सोचे कि सही बात है। तो फिर चना ना खाली करके रख दिए हैं, ज़्यादा चना भी नहीं था, लेकिन हाँ अगर हम लोग चाहते तो हम दोनों खा सकते थे। लेकिन सोच रहे हैं कि अब दाल चावल क्या बनाएँगे तो जिया का जो फेवरेट आलू वाली सब्ज़ी है वो बना देंगे और चना भी है तो सब मिलजुल के हो जाएगा। तो यहाँ पे चलिए बर्तन वर्तन धो लेते हैं। बर्तन धोते धोते उतने देर में ना पाइप यहाँ से जैसे पानी गिरना शुरू हो चुका था, पानी पूरा भर चुका था तो बर्तन भी धुल चुका। अब इधर रूम में हल्का फुल्का पानी मार देते हैं और उसके बाद ना आज मुझे बाहर भी पानी मारना है और आप लोग को भी लेके चलेंगे और दिखाएँगे कि मेरा बागीचा कैसा है, गार्डन <laughs> कैसा है और गार्डन में कुछ भी नहीं है। जो है ये देखिए कितना डस्ट है। तो ये डस्ट नहीं है, ये है जो दीमक लग जा रहा है ना, दीमक दरवाजे में और दीवार पे सब जगह दीमक लग रहा है। तो उसका जो होता है, जो मिट्टी उट्टी निकालते हैं ना, ये वो है। तो बस पानी से उसको भी बाहर कर चुके हैं और उसके बाद चलिए चलते हैं आगे वाले रूम में, इधर पानी डालते हुए और उसके बाद बाहर चलते हैं। और बाहर में ना वीडियो बनाने में बड़ा अजीब सा लग रहा था, लेकिन फिर ना आदत हो जाती है, जब आप थोड़ा सा दिमाग से निकाल दीजिए ना तो फिर आदत हो जाती है। तो आ चुके हैं बाहर और उसके बाद इधर पानी से ना सब कुछ धो रहे हैं, क्योंकि जाला वाला भी लगा था और काफ़ी ना जैसे कि इधर में जो छाई वाई गिरता है तो वो भी था। तो अभी यही सब पैर पैर लग के घर में आएगा तो इससे अच्छा है कि धो देते हैं। और झाड़ू की अब वाकई बहुत ज़रूरत हो रही है। और इधर देखिए तो मेरा बागीचा में सिर्फ और सिर्फ आपको मिलेगा कड़ी पत्ता और दो ठो यहाँ पे अमरूद का पेड़ है और केले का पेड़ है।
Hello welcome back to my channel. तो आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ जूक ब्रांड का बहुत ही प्यारा सा कलेक्शन और वो भी फुटवेयर का, और न्यूली लॉन्च है ये प्रोडक्ट और मुझे ये देखते ही बहुत ही प्यारा लगा। इसमें आपको कलर ऑप्शन भी मिल जाएगा। जूक एक इंडियन ब्रांड है और इसके जो प्रोडक्ट होते हैं वो बहुत अच्छे होते हैं, हैंडमेड होते हैं, यानी हाथ से बने होते हैं। आप चाहे फुटवेयर ले, ले लीजिए, बैग ले लीजिए, आपके पास सब कुछ ऑप्शन है। बहुत ही प्यारा सा कलेक्शन, देखने में काफी स्टाइलिश और काफी ज्यादा मजबूत। तो और क्या चाहिए, स्टाइलिश भी है और कंफर्टेबल भी है। आप पहन के ना काफी रिलैक्स एकदम लगेगा ही नहीं कि हाँ कुछ पहने हैं, बहुत ही ज्यादा लाइट वेट है। और सबसे अच्छा मुझे यही लगता है कि आप जैसे कि हील शूज तो पहले भी मैं साइड कर देती हूँ, मुझे फ्लैट्स बहुत पसंद है जो कि मैं पहन सकूँ और मुझे ना चलने उलने में कोई दिक्कत ना हो। अगर आप sari, suit, Indian western, jeans वून्स, office, college, जो भी आप सब पे पहन सकते हैं, ये सब में बहुत ही ज़्यादा स्टाइलिश लगता है। और मुझे सबसे अच्छा ये लगता है जूक ब्रांड का कि यहाँ पे ना इतना अच्छा स्पंजी स्पंजी जैसे कि जब पैर रखिए ना तो काफी रिलैक्स लगता है, यानी ना मुझे इसका कुशन बहुत ज्यादा पसंद आता है, बहुत ही ज्यादा सॉफ्ट है। मैं आप लोग साथ हमेशा ही शेयर करती हूँ। तो ये जो, जो लेदर यूज होता है ना, ये लेदर आपको वेगन लेदर मिलेगा, कोई भी जानवर को ना नुकसान पहुंचा के उनका लेदर यूज नहीं होता है, तो आप इसे ही ले सकते हैं। मुझे काफी अच्छा लगा, पहनने के बाद भी काफी अच्छा स्टाइलिश लुक दे रहा था। मैं अपना एक नंबर हमेशा कम मंगाती हूँ, जब भी कभी मैं ऐसे हाफ सैंडल या बेलीज या ऐसे मंगाती हूँ ना, तो मैं एक नंबर कम मंगाती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना, पहनते पहनते थोड़ा सा पानी होने लगता है तो ये फैलता है, उसके बाद क्या होता है ये पैर से ना निकलने लगता है, इसीलिए मैं हमेशा एक नंबर कम मंगाती हूँ। ये आपका ऑप्शन है, आप चाहे तो अपना ओरिजिनल भी इसको जो भी आपका साइज है आप वो उसको मंगा सकते हैं। और बाकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। और अगर आप इंटरेस्टेड हैं, लेना चाहते हैं, ये नहीं लेना चाहते हैं, जो भी आपको फुटवेयर पसंद आ रहा है, इसका कलर ऑप्शन डिजाइन आपको और भी मिल जाएगा। तो लिंक पे जाके आप जाके देख सकते हैं, बेलीज देख सकते हैं। आपको बैग वो पसंद है, बैग लेना है तो बैग भी ले लीजिए। काफी अच्छा डिस्काउंट चल रहा है और एक्स्ट्रा डिस्काउंट चाहिए तो मेरा कोड यूज कर लीजिएगा, आपको एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिल जाएगा। मुझे काफी अच्छा लगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि ये बीटा अप्रूवल है, तो आप आप यूज कर सकते हैं। मुझे तो बहुत ज़्यादा पसंद है, इसका लुक से लेके स्टाइल से लेके सारा चीज़ मुझे काफ़ी अच्छा लगा। तो आप ये बताइएगा कि आप किस पे वेयर करना चाहेंगे, जीन्स पे, लहंगे पे, साड़ी पे, ऑफिस, कॉलेज, मम्मी, सबको आप गिफ्ट तो बहुत अच्छा गिफ्ट ऑप्शन है। और इसका ना एक चीज़ और भी बता दें, ये ना ओपन हो जाता है, ऐसा नहीं है कि आप इसको ओपन नहीं कर सकते, आपको ऐसे ही पहनना पड़ेगा। ये देखिए, आप चाहें तो इसमें पैर डाल के और इसको ऐसे लगा देते हैं। ये एक हुक के साथ साथ ना काफ़ी अच्छा स्टाइलिश एकदम लुक दे रहा है, मुझे काफ़ी अच्छा लगा और काफ़ी मैं इनके प्रोडक्ट काफ़ी यूज़ करती हूँ, इसीलिए मुझे इनके बारे में काफ़ी मुझे अच्छा लगा। तो न्यू एकदम लॉन्च हुआ है, मुझे ये डिज़ाइन ना काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा तो मैं ये मंगा ली। बाकी आपकी मर्ज़ी है, आप लेना चाहते हैं तो ले सकते हैं। बहुत ही प्यारा सा कलेक्शन है, लिंक पे जाके ना एक बार चेक ज़रूर कर लीजिएगा और अगर लेंगे तो मेरा कोड यूज़ करना मत भूलिएगा। तो चलिए मिलते हैं व्लॉग में। तो जिया आ चुकी है, बैग वैग सब इधर उधर उधर फेंक के, क्योंकि धूप बहुत तेज था ना, आई तो थक ही गई। तो खाना वाना बन चुका है और साथ में बनाए हैं जिया के लिए गुलाब जामुन, तो जो कि खा के और पानी पी लिया। दिखाते हैं आप लोग को। आज खाने में बनाए हैं जिया का फेवरेट आलू पानी वाली जो सब्जी होती है, चावल के साथ खाती है, वो है। इधर चावल भी बना दिए हैं और ये है गुलाब जामुन, जो कि आज का जिया को ना बहुत अच्छा लगा। कभी कभी ऐसा होता है कि हड़बड़ी में बनाइए और बहुत अच्छा बन जाता है। और साथ में ना सुबह वाली जो चने की सब्जी है वो भी है, तो इसीलिए हल्का फुल्का बना दिए, मसाला मसाला ज़्यादा नहीं, तो मिला जुला के हम लोग खा लेंगे। एक खीरा है तो अभी सलाद बना लेंगे। तो अभी ढाई बज रहा है और इनके आने में ना अभी टाइम है। उस वाले रूम में ना पंखा चल रहा है, लेकिन बहुत ज़्यादा ठंडा लग रहा है। ब्लैंकेट ओढ़ के लेटे थे लेकिन हमको ठंडी से नींद नहीं आया, तो फिर आके ना यहीं पर आके बैठ गए हैं। पंखा उनका नहीं चालू है, दिखा ये देखिए पंखा नहीं चालू है, पता नहीं क्यों ना इतना ठंडा इतना ठंडा यहाँ पे ठंडा है ही, जबकि देखिए खिड़की उड़की सब खुला हुआ है, उधर भी खुला हुआ है दरवाजा उधर, लेकिन फिर भी ना पूरा घर ठंडा है। कोई चीज़ कूलर की तो ज़रूरत ही नहीं है। पंखा में इतना ठंडा लग रहा है कि पूछिए मत।
घुस रहा है।
जा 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 जा। नहीं, इधर का ना ये घर खाली है, पता नहीं कौन ना नल खोल के चला गया है।
पूरा पानी पानी हो गया
पूरा भर गया पानी। ये ईटा लगा के करो, ये ईटा यहाँ से उठा के वहां लगा दो।
यहाँ भी पूरा भर गया पानी।
ईटा उठाओ। <laughs> ये तो उल्टा सीधा काम कर रही है।
हाँ। हाँ जाओ, पहुँच जाओगी। अभी भी नहीं पहुँच पाओगी। एक ईंट और डालना पड़ेगा। ये यहाँ से उठाओ ना, यहाँ से। हाँ ये वहाँ रखो, गिर मत जाना बेटा। हाँ वेरी गुड आ, पागल उल्टा सीधा काम कर। चल, दीवार पकड़ ले। हाँ। पता नहीं कौन था, बेवकूफ़ी है सब। अरे मेरा बच्चा।
तो वहाँ से नल वल बंद करके जिया आ चुकी है और इसके पैर में ना मिट्टी उट्टी लग गया था तो यहीं बाहर में ही नल दिया हुआ है तो यहाँ पर ना पैर और धो रही है और ये वाला जो नल है ना ये बाहर का कार और ये सब धोने के लिए।
तो हम यहाँ पे बैठे थे ना तो हमको आवाज़ आ रही थी कि हाँ पानी गिर रहा है, पानी गिर रहा है। आज पता नहीं क्यों इतने गोरे गोरे क्यों लग रहे हैं। अजीब से गोरेपन लग रहा है। आज जिया का ना क्रीम लगा लिए उससे हमको अजीब सा सफ़ेद सफ़ेद सा चेहरा लग रहा है। हाँ तो आवाज़ आ रहा था कि हाँ पानी गिर रहा है कहीं से। तो बस वही पानी तो वही जिया गई है तो पानी बंद करके आ गई। एक बार हम मुँह धो लेते हैं क्योंकि हमको ना अंदर से नहीं अच्छा लग रहा। हम कभी क्रीम व्रीम लगाते नहीं है ना तो अजीब सा सफ़ेद सफ़ेद सा चेहरा लग रहा है।
तो तीन बज गया है और इनके आने का टाइम तो हो गया, लेकिन ये तो आ ही नहीं रहे हैं। तो हम लोगों को ना थोड़ा सा ध्यान में लगा हुआ था कि ऐसा तो नहीं कि ये डायरेक्ट वहीं चलेगा कभी कभी ध्यान से उतर जाता है। तो ये आ चुके हैं थोड़ा सा लेट में, इनके पैर में ना थोड़ा सा नस चढ़ गया था, इसीलिए ये थोड़ा सा लेट में आए। उसके बाद जिया को बोला गया कि चाय बनाने के लिए तो ये देखिए पूरा गिलास भर भर के चाय बनाई है, अपने लिए दूध लिए, क्योंकि फिर दूध हम लोग को लेके जाना पड़ता ना तो इसीलिए पूरा चाय बना दी और अपने भी दूध लेके पी ली और सूट वूट धो के डाले थे तो ये सूख चुका है। तो चलिए इस सबको भी ना अंदर में कर देते हैं, क्योंकि फिर कल तो आना नहीं है, कल से फिर तीन दिन तक छुट्टी हो जाएगा मेरा। तो इसीलिए सब चीज़ अपनी अपनी जगह पे रख देते हैं। यहाँ पे हम लोगों का बैग भी ना पैक हो चुका है और हम लोग घर भी भी आ चुके हैं। छत बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। इधर बीच तीन दिन से ना हम लोग वहीं पे चले जा रहे थे तो यहाँ पे घर का ना देख रेख नहीं हो रहा था और उसकी वजह से यहाँ का घर ना बहुत ज़्यादा गंदा हो गया था। तो आज पंप चालू किए हैं, दोनों लोग यहाँ छत धो रहे थे और हम जो वॉशिंग मशीन ऑन किए थे तो हम उधर अपना काम कर रहे थे और लेकर आ चुके हैं छत पर और पूरा तार पे पसार देते हैं जल्दी जल्दी से सूख जाएगा। जब इधर से करके आए ना तो इधर का जो एरिया है ये भी बहुत धूल धूल हो रहा था तो हम सोचे लाओ लगे हाथ इसको भी धो देते हैं। जिया हमको पानी ला ला के दे रही थी और फिर उसके बाद हम इधर ना धोना शुरू कर दिए हैं, जल्दी से धो लेते और ना बहुत ही अच्छा मुझे आइडिया मिला, इतने दिन में नहीं था, ध्यान ही में नहीं था कि कैसे सीढ़ी को साफ़ करेंगे।
लेकिन इधर बीच क्या है ना, ईद में ईद में हम ये वाला आइडिया अपनाए थे और मुझे बहुत अच्छा लगा। सीढ़ी पे क्या है ना थोड़ा थोड़ा करके पानी मारते हैं और उसके बाद इसको धोते धोते ना साइड से, क्योंकि हम लोग का जो सीढ़ी है वो थोड़ा सा टेढ़ा है तो सारा पानी ना नीचे चला जाता है। तो इसलिए हम ऐसे करके निकालते हैं और बड़े अच्छे से ना और ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगता है और पूरा सीढ़ी बहुत अच्छे से एकदम साफ़ हो जाता है और देखिए कितना सारा डस्ट निकल रहा है। तो मुझे ये वाला जो ट्रिक है ये काफ़ी अच्छा लगा। एक बार झाड़ू लगाओ, फिर पोछा लगाओ या ऐसे करके धो तो उससे बहुत मेहनत बढ़ जा रही थी। और पहले तो सारा पानी नीचे गिर रहा था, फिर सारा सामान भीग रहा था, फिर यहाँ धो, वहाँ धो, तो इससे तो मुझे काफ़ी आराम मिला। उसके बाद सीढ़ी उड़ी सब कुछ धो चुके हैं और थोड़ा देर बैठे थे, फिर ये लेकर आ गए थे मटन। तो आज बनाएँगे मटन दो प्याजा। बहुत दिनों बाद हम लोग क्या ना मटन दो प्याजा बन रहा है और मटन दो प्याजा मेरा भी फेवरेट है, मुझे भी काफ़ी पसंद है और इनको भी पसंद। पहले इनको नहीं पसंद था, पहले ये सिर्फ मसाला मसाला खाते थे, लेकिन जब से हम बनाए दो प्याजा तब से इनको ना यही पसंद आता है, क्योंकि ये ना नुकसान नहीं करता इसमें, क्योंकि ना इसमें खड़े मसाले पड़ते हैं ना, जैसे मसाला पीस के डालो तो वो ज़्यादा नुकसान करता है और खड़ा मसाला सिर्फ उसका जो जूस होता है, जो उसका स्वाद होता है वो आ जाता है, बाकी उतना सब निकाल निकाल के फेंक दीजिए। और एक चीज़ और इसमें प्याज ज़्यादा पड़ता है और मेन चीज़ तो और कि इसमें मेहनत भी नहीं लगता है, बस सब कुछ डालिए और सीटी लगाइए, उसके बाद थोड़ा सा भून लीजिए, बस आपका दो प्याज एकदम तैयार हो गया। तो ये देखिए बस सब कुछ मिक्स कर चुके हैं और ना हम ऐसे ही सीटी लगा रहे थे, फिर मुझे याद आया कि इसको चलाए तो है नहीं, अगर ऐसे मिक्स कर दीजिए ना तो सारा मसाला ऊपर नीचे सब आराम से मिक्स हो जाता है। उसके बाद इसको सीटी लगा के और छोड़ दीजिए, फिर अपना बाकी का जो काम है वो भी कर लीजिए। तो सब जगह का साफ़ ऑफ कर चुके थे और सुबह जब हम, सुबह क्या कल हम लोग गए थे तो किचन नहीं साफ़ हुआ था, तो हल्का सा पानी डाल के इसको भी हम साफ़ कर ले रहे हैं। और साथ ही साथ आज का ब्लॉग भी यहीं पर एंड करते हैं। आई होप कि आप लोगों को अच्छा लगा होगा और अच्छा लगा होगा तो दिल खोल के लाइक करते हुए जाइएगा। फिर मिलेंगे कल एक नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, अल्लाह हाफिज़, फिर मिलते हैं।